इस वक्त हम bundi जिले के के पाटन विधानसभा क्षेत्र में मौजूद हैं और जिस तरीके से Rajasthan के बाकी बाढ़ग्रस्त इलाके हैं जिनका हाल जो था, इस इलाके का भी हाल बिल्कुल भी अलग नहीं है। और देखिए किस तरीके से पूरा का पूरा ये रास्ता इस वक्त ऐसा प्रतीत हो रहा है मानो नहर है। इस इलाके का दौरा करने के लिए यहाँ पर यहाँ की विधायक chandrakanta meghwal भी पहुंचे और देखिए किस तरीके से पानी के बीचों बीच खड़ी हैं। मैम, ये सिचुएशन देखिए, आपका पहला रिएक्शन क्या है?
देखिए, मेरा पहला रिएक्शन यही होगा कि हम तो अब तो यही प्रार्थना कर रहे हैं कि पानी कहीं ना कहीं डाउन होगा तो ये जो लोग हैं जिनकी पूरी ज़िंदगी की भर की कमाई इन्होंने मकानों में लगा दी, इनके सामान खरीदने में लगा दिए, वो कहीं ना कहीं जो अन्न है खाने का वो सारी सामग्री कहीं ना कहीं सेफ बचे, इतना सा हम आस लगा सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है, देखिए बिल्कुल भगवान भरोसे हैं, क्योंकि अभी हम देख रहे हैं लगातार, हमें ये भी पता था कि इस बार भारी वर्षा की चेतावनी थी।
लेकिन मैम सिचुएशन ये ऐसी क्यों है कि भगवान भरोसे क्यों है?
हमने देखा गत वर्ष भी पानी हमारा आया, उसमें भी ये गांव इससे पहले भी धराशायी हो गया है लास्ट ईयर, और उस समय वापस इन्होंने अपना आशियाने को कहीं ना कहीं दोबारा से सजोने का काम किया, उसको अच्छा करने का काम किया। लेकिन क्यों नहीं सरकार के स्तर पे ऐसी व्यवस्था हो कि जितने भी हमारे डूब क्षेत्र के गाँव हैं, जहाँ जहाँ पानी आता है, हम देख रहे हैं हर साल पानी आ रहा है, हर साल ये लोग नए सामान बसाएंगे, इनके मकान गिर जाएंगे, तो कहीं ना कहीं ऐसी व्यवस्था हो कि कैंप लगाया जाए, इन्हें ऊपर कहीं ना कहीं जहाँ कहीं भी सरकारी ज़मीन है वहाँ इनके प्लाट कटे, और चाहे पीएम आवास योजना में हो, चाहे कोई नई स्कीम इनके लिए आए।
मैम, क्या राज्य सरकार की ओर से मदद नहीं मिल रही?
बिल्कुल मदद तो हम जब कहेंगे ना, जब राज्य सरकार की तरफ से हमें ये होने वाला है कि हाँ तुरंत हम इनको प्लाट काट के दे रहे हैं, इनको मकानों के पैसे दे रहे हैं। मैं आपको बड़े दुख के साथ इस बात को बोल रही हूँ, मेरी विधानसभा में गत वर्ष बाढ़ की वजह से 4000 मकान क्षतिग्रस्त हुए, धराशायी हुए, लेकिन मैं कहूँगी कि नौ सौ एक हज़ार मकानों का पैसा आना, अब बताओ जो गरीब पूरी ज़िंदगी भर कमा के अपना मकान बना रहा है और उसके बाद हम उसको ये बोल दें कि ठीक है हम आ गए, जो सरकार को देना था वो देना, कहीं ना कहीं इसमें भी बड़ी घालमेल सा मुझे लगता है, इसमें भी मुझे तो भ्रष्टाचार की बू आती है।
मैम किस तरह का घालमेल, किस तरह के भ्रष्टाचार की बात करें?
बिल्कुल मैं आपको बोल रही हूँ, इसमें क्या होता है, बहुत सारी जगह गलत हुआ है, मैंने खुद ने देखा है, जहाँ जिस जिले में कम नुकसान हुआ है वहाँ पैसे ज़्यादा जा रहे हैं। मैं तो आपको बोल रही हूँ इसकी सरकार जांच करवाए कि पिछली बार मेरी विधानसभा के कितने मकान गिरे और कितने लोगों को पैसा दिया, इसकी जांच होनी चाहिए। मैं खुद इसको विधानसभा में उठाने वाली हूँ। अभी हमारा इतना सा है कि सरकार के स्तर पे कोई राजनीति इसमें हम नहीं करना चाहते। इनको जो पीड़ित परिवार है जिनके मकान गिर गए उनको पूरा पूरा मुआवजा मिले, उनको ऊंची जगह पे कहीं ना कहीं अपने प्लाट काट के सरकार दे। और हमने पिछली बार भी मैंने अधिकारियों से बातचीत करी थी।
ठीक है, अधिकारियों से बातचीत की आपने, राज्य सरकार और अशोक गहलोत तक अपनी बात पहुंचाने की कोशिश की थी?
देखिए मैं आपको बोल रही हूँ, मैंने तो उस समय भी बात पहुँचाने का प्रयास किया और मैं तो अभी भी आपके माध्यम से मांग कर रही हूँ कि सीएम साहब खुद आए और बाकायदा धरती पर नहीं आ सकते तो आकाशीय यात्रा करें, हेलीकॉप्टर से घूमें, सारे गांव का दौरा करें और देख कर जाएं कि किस हालात में हमारे गांव पड़े हैं। ये बहुत बड़ी चिंता की बात है, देखना चाहिए। और मैं खुद मांग कर रही हूँ सीएम साहब को तुरंत प्रभाव से आ जाना चाहिए और उनको देखना चाहिए, क्योंकि देखो फसल तो आपने फसल का नज़ारा देखा होगा क्या हालत हो रही है, पूरी फसल चौपट है और मकान भी अगर नहीं बचे तो मुझे लगता है आधे लोगों का तो दिल वैसे ही टूट जाएगा। क्या बचा इनके पास, खाने का सामान नहीं बचा, सब कुछ। और सबसे बड़ी बात अभी तो जो लोग हमारे कल से उलझे हुए हैं, जो बिल्कुल ऐसे टापू पे फंसे हुए हैं, उनको निकालने के लिए जो टीम आने वाली है वो अभी तक नहीं आ पाई, तो वो भी तुरंत प्रभाव से आए और आकर तुरंत उनको रेस्क्यू किया जाए। ये मेरा
मतलब आप ये कह रहे हैं कि राज्य सरकार की ओर से जो मदद मिलनी चाहिए थी बाढ़ग्रस्त, बाढ़ प्रभावित इलाकों के लिए नहीं मिल रही है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल वो नहीं मिल रही ना। मैं आपको बिल्कुल मैं सरासर आरोप लगा रही हूँ, पिछली बार मेरी विधानसभा के इतने गांव के मकान गिरे, मैं ये सब आपके सामने खड़े, इनसे पूछो कितने लोगों के पैसे आए और पैसे कहाँ गए, किसके पास गए, कहाँ दूसरे जिलों में बढ़ गए, इसकी भी जांच होनी चाहिए। जिनके मकान गिरे उनके पैसे नहीं आते, जिनके मकान नहीं गिरे उनको पैसे मिलते हैं। तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा
चंद्रकांता जी, लोगों को खाने पीने की दिक्कतें हो रही हैं क्योंकि बेसिक नीड फिलहाल वही है।
देखिए खाने पीने की दिक्कतें हो रही है। अभी मैं आपको क्लियर शब्दों में निवेदन करना चाहूँगी, मात्र पंचायत स्तर पर ये खाने पीने की व्यवस्था की जा रही है, जहाँ तक मुझे याद है, है ना। पंचायत स्तर पर सरपंच साहब हमारे कर रहे हैं, हमने कहा है जहाँ कहीं भी इनको प्रॉब्लम आएगी उसमें भी हम लोग मदद करेंगे। लेकिन इसके लिए तो एक व्या-, व्यापक अभियान चले, जहाँ कहीं भी ऐसी बस्तियाँ हैं तो उनके लिए तुरंत प्रभाव से गर्म खाना बन के आए, उनको दिया जाए। और हम लोग भी कर रहे हैं, इसमें जो भी करनी है अधिकारी लेवल पर भी हम लोग बातचीत कर रहे हैं, पर कुछ जगह थोड़ी देरी होती है तो उसमें भी सब मिलके कोऑपरेट करते हैं, कहीं परिवार के लोग कर रहे हैं, कहीं एक दूसरे को सब लोग कोऑपरेट कर रहे हैं। ये मेरा इसमें कहना।
बहुत बहुत शुक्रिया चंद्रकांता जी News18 India से बात करने के लिए। तो देखिए किस तरीके से यहाँ पर विधायक चंद्रकांता जी मौजूद हैं और साफ तौर पर उनका यही कहना है कि राज्य सरकार से मदद न मिलने की वजह से ये जो पूरा इलाका है इस वक्त बदहाली की मार झेल रहा है और लोगों ने भी उनके हाँ में हाँ मिलाते हुए कहा है कि हाँ वाकई स्थिति ऐसी ही है और ये स्थिति दिन पर दिन बदतर होती जा रही है। वजह यह है कि राज्य सरकारों की ओर से मदद नहीं मिल रही है। अशोक गहलोत सरकार पर साफ तौर पर आरोप लगाते हुए चंद्रकांता जी ने यही कहा है कि मदद न मिलने की वजह से आज लोगों की जिंदगी बाढ़ के बीच मुहाल हो गई है।